नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नूतन और स्वागत करती हूं आपका अपनी चैनल पे। दोस्तों, आज जो हम लोग सब्ज़ी बनाने जा रहे हैं वो है arbi ki sabzi, जिसे arbi ki sukhi sabzi भी कहा जाता है, जो कि पराठों के साथ और पूरी के साथ बहुत ही लजीज और स्वादिष्ट लगती है। तो चलिए अब इसे बनाना सीखते हैं। arbi ki sabzi बनाने के लिए मैंने सबसे पहले ले ली है ये अरबी। अब हम इसे अरबी को वॉश करके सबसे पहले बॉईल कर लेंगे। ये मैंने अरबी कुकर में रख दी है और अब मैं कुकर का ढक्कन कर दूंगी बंद। और अब मैं इसमें एक से डेढ़ सीटी लगाने के बाद गैस को बंद कर दूंगी। तो ये फ्रेंड्स, हमने अरबी को बॉईल कर लिया है और प्रेशर कुकर का पूरा निकल जाने के बाद हमने इनको छील लिया था और इनको इस तरीके से लंबाई में दो टुकड़ों में कट कर लेना है। तो फ्रेंड्स, ये मैंने कढ़ाई रख दी है गैस पे और मैंने तीन टेबलस्पून इसमें तेल डाल दिया है। मैं यूज़ कर रही हूँ मस्टर्ड ऑयल, क्योंकि मस्टर्ड ऑयल में इसे पकाने से इसका टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाता है। अगर आपके पास मस्टर्ड ऑयल ना हो तो आप किसी भी ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो तेल अब गर्म हो चुका है और मैं इसमें डालने जा रही हूँ एक चम्मच अजवाइन। अजवाइन जो है इसका मेन इंग्रेडिएंट है, तो ये आप स्किप नहीं कीजिएगा। ये मैंने इसमें डाल दिया है थोड़ी सी हींग। अब मैं इसमें डालूंगी हाफ टेबल स्पून हल्दी। गैस की आंच को कम कर देंगे ताकि हमारे मसाले जले नहीं। अब मैं डालूंगी इसमें धनिया मसाला और मैं फिर इसमें डालूंगी हरी मिर्च। हरी मिर्च के बाद मैं इसमें डालूंगी अदरक। और अब आप इसे अच्छे से चला लें। इसे चलाने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे ये अरबी। और इसे अच्छे से मिला लेंगे। इसे मिला लेने के बाद हम इसमें बाकी के इंग्रेडिएंट्स भी डाल देंगे। अब मैं इसमें ऐड करूंगी आधा चम्मच लाल मिर्च और स्वादानुसार नमक। अब मैं इसमें ऐड करूंगी एक टेबलस्पून ये अमचूर पाउडर। और अमचूर पाउडर को डालने के बाद मैं इसे मिला लूँगी। अब इसको अच्छे से मिला लेने के बाद हम दो मिनट के लिए मीडियम आंच में ढक कर रख देंगे। ये आप देख सकते हैं हमारी अरबी थोड़ी क्रिस्पी हो गई है। ध्यान रहे, इसे जब भी आप पकाएंगे तो इसे थोड़ा फैला करके पकाएं। मैंने अरबी को पाँच से छः मिनट कम से कम ढककर कम आंच पर पकाया है। ये देखिए, अब ये पूरी तरीके से क्रिस्पी हो चुकी है। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे गार्निशिंग के लिए ये धनिया।
और इसे मिला देंगे। अब ये सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार हो चुकी है, तो चलिए अब इसे सर्व करते हैं। और हमारी arbi ki sabzi बनके तैयार है, ये हमने सर्व कर दी है। अब आप इसे एंजॉय कीजिए रोटी के साथ, पराठे के साथ या फिर पूरी के साथ। ये तीनों के साथ ही बहुत स्वादिष्ट लगती है। तो आप ये सब्ज़ी बनाइए और मेरे साथ अपने अनुभव शेयर कीजिए कि कैसी बनी थी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो मिलती हूँ फिर आपसे किसी और रेसिपी के साथ, झटपट बनने वाली चटपटी सी रेसिपी के साथ। Till then bye viewers.